ख्यान दें सभी गुड मॉनिंग हाँ तो कल हम बात कर रहे थे आपूल प्रभाविता की ठीक है इंकम्बली डॉमिनेंस आप हेडी बनाले आपूल प्रभाविता इंकम्बली डॉमिनेंस इंकम्बली डॉमिनेंस थ्यान दीजे अब यहां पे यह जो आप उस्प देख रहे हैं फूल देख रहे हैं यह क्या है स्नेप ड्रेगन स्नेप ड्रेगन या एंटी राइनम का फूल है इसको बोलते हैं हिंदी में स्वानपुस्प क्या बोलते हैं स्नेप ड्रेगन या एंटी राइनम तो सब्सक्राइब तो यह प्रीम कैसा нравится मतलब जो red color आना स्वय है वो तो चिप गया न रेड आया न वाइट आया आगया गुलाबी ये अपबुड प्रभाविता है ठीक है जो लच्छा डॉमिनेंट होने वाले थे वो नहीं हो पाएं ठीक है फिर उन्हों ने क्या किया यहाँ पे दा मेल गए मिट लिया फीवेल गए मिट लिया और मेजी मिट लिया, ठीक है? यहां करहा है फीनोटाइप अनुपात और क्या है जीनोटाइप अनुपात अर्थाद दिरिष्ट रूप और जीन रूप ठीक है अब यहां लाल गुलाभी स्वेत यह तो जो पर्यावण में दिखने वाले हैं ठीक है और वही रियाशियो सेम जीनोटाइप में आया 1 is 2, 2 is 2, 1 मलब की एक पुस्प Capital R, Capital War दो पुस्प कैसे थे Capital R, Small R था पिंक कलर, गुलाबी कलर उसके बाद में Small R, Small War थे ठीक है, जो कि आप यहाँ देख रहे हैं ठीक, उसके बाद में उन्होंने क्या किया फिर इस जीच को दोहराया ठीक है स्वान पुस्प नामक पौदो में एक संकर संकरन यह स्वान पुस्प है देख रहे है न यहाँ पे पिंक कलर भी फूल है, वाइड भी इसमें मिलेंगे, और आपको रेड भी मिलेंगे के परणाम यहाँ पर एक अलील, दूसरे के ऊपर अपूर प्रभावी है मतलब इसमें तीनों आएंगे बट क्या होगा, जब यह एक टूब क्रास कराया गया तीनों आएंगे, ठीक है रेड भी आपको दिख रहा है, पिंक भी दिख रहा है आपको वाइड भी दिखेगा, ठीक है ध्यान दीजेगा आप लोग लिखेगा स्वान पुस्प ब्रेकट में स्नेप ड्रेगन अबलिक इंटी राइनम स्वान पुस्प ब्रेकट में स्नेप ड्रेगन अबलिक इंटी राइनम में पुस्प रंग की वनसागती आपूर प्रभाविता को समझने के लिए अच्छा उदाहरन है आपूर प्रभाविता को समझने के लिए अच्छा उदाहरन है आपूर प्रभाविता को समझने के लिए अच्छा उदाहरन है हो गया हो गया हो गया आगे लिखे लाल फूल वाले लाल फूल वाले ब्रेकेट में कैपटल आर कैपटल आर थोड़ा स्पीड में लिखेंगा आप लोग लाल पुस्प वाले कैपटल आर कैपटल आर और और सफेज फूल वाले ब्रेकेट में इसमाल आर इसमाल आर प्रजाति के संकर्ण के पैणाम सरूप यपवन पीड़ी गुलाबी फूलों ब्रेकेट में कैपटल आर इसमाल आर वाली प्राप्त हुई गुलाबी फूलों वाली प्राप्त हुई जब इस यफवन संतति को स्वयम परागित किया गया तो स्वयम परागित किया गया तो परागित किया गया तो परागित किया गया तो परिणामों का अनुपात परागित किया गया तो परिणामों का अनुपात एक एक ब्रीकट में कैप्टल आर कैप्टल आर लाल लाल कामा कामा दीजे एक, capital R, capital R, लाल, कामा, दो, capital R, small R, गुलाबी, गुलाबी, कामा, एक, small R, small R, सफेद, सफेद, पुस्प प्राप्त होती हैं, हो गया, सफेद, पुस्प प्राप्त होती हैं, मैंने आपको कहा, मैंने कहा, कि आपूल प्रभाविता को समझने के लिए, सबसे अच्छा ओदार्न क्या है, स्वान पुस्प है, अपूर्ब प्रभाविता को समझने के लिए सबसे अच्छा ओदार्न क्या है स्वान पुस्प हैस्नेप ड्रेगन या एंटी राइन Keliminal है अपूर्ब इनकम्पले को समझने के लिए सबसे अच्छा बेस्ट एक्जाम्पल आफ स्नेप ड्रेगन ठीक है अब यहां उन्होंने क्या किया पुस्प की रंग की वनसागत यह पूर किया मलब जो पुस्प की रंग की वनसागत हो रही थी यह मेरे मतलब माता पिता थे कैसे रेड और पिंक थे हां म मतलब की मैंने अपको कहा कि यह मेल क्या था रेट था और फिमेल क्या था वाइट दी जब दोनों के बीच में संक्र कराया गया तो लाल या सफेद आना चाहिए था लेकिन कैसा आ गया हां गुलाबी आ ठीक है काने मलब यही है ना जिसे मैंने कहा बई यह इसले कह रहे है चलता है कि माताब चल कर बच्चों में जाना है आना है वह क्या है कि शliy ना जो रही वो अपूल कम्प्लीट न होकर इंकम्प्लीट होई उसको समझने के लिए अच्छा ओधन क्या है भी या इंटी राइनम है या स्नेप ड्रेगन है आपको बताना यह चाहता हूं फिर उन्होंने क्या किया लाल पुस्प लिया फिर सफेद पूस्प लिया दोनों के बीचे में लाए उन्होंने लाल पुस्प और स्वाभी ज़ुक्राइब। फिर उन्होंने यप और पीडी को स्वाप परागित किया तो जानते हैं यप टू जर्रेशन में जीनो टाइप पियो टाइप कितना आया वन इस्टू टू इस्टू वन मतलब एक एक कैसा था रेट था दो पिंग थे अब एक क्या था वाईट ठीक है बास समझे हैं उसके बाद में सुनिए फिर क्या कर रहा है कर रहा है यहां पर जीनो टाइप अनुपात वही था जो किसी भी मेंडलिये एक संकर्ण के संकर्ण में प्रभावित होता है ठीक है किन्त फिर सब्सक्राइब और था थ्री इस टू वन प्रभावी और अप्रभावी बदल गया इस उदहन में आर क्या एक यह कारक अ से गुलाबी प्राप्त हो गया सब्सक्राइब कर रहा है कि यहाँ पर जी नो टाइप अनुपात वही था जी नो टाइप यह है अन्हें मलत क्या है तो फीस्टू ठीक है जीनो टाइप का मलब ही होता है आपके बौड़ी के अंदर क्या क्रोमोसम्सम्ट की एरिस्मेंट है कैसा जीन है आपका ठीक है क्या क्रोमोस्म की स्थिती है ठीक है जो किसी भी मेंडली एक संकर संकर के संभावित होता है जो मेंडल के तो चलता है किन्तु फेनोटाइप अनुपात कितना है फेनोटाइप का मतलब है जो वालतावन में दिख जाए ठीक है लिसे आप मटर के प्लांट के पास आप जाओगे तो लंबे मटर आपको दिख जाएंगे अच्छे क्वालिटी के मटर आपको दिख जाएंगे प्लांट दिख जाएंगे आपको अब जो बावने रहेगा आप ने देखा हूं जैक उसके बाद में जो किसी भी केंचेछिक तरी तरह स्य प्रीरॉट अनुपाद ah इस्टू औरिस्टू 1 प्रहावी आ प्रभावी बदल गया जो प्रभावी था और प्रभावी था बदल गया ठिकए आप रमावी क्या एं साइद आए प्रभावी नहीं रहा अथा लाल सफेज से गुलाबी साह अगर रेडवाला कर रेडवाला जीन अगर उइड पर प्रभावी होता तो रेड़ी ही आता बासमर रहे न अब देखिए प्रभावी ता नामक संकल्पना का अस्पस्टी करन ध्यान दीजेगा अब कह रहां इसको लिखना नहीं ध्यान दीजेगा कुछ अलिल प्रभावी और कॉछ अलिल क्या होते है आ प्रभावी बैड या अब कैपटल टी है यह तो प्रभावी यह हम कहा你看 सब्सक्राइब ऑर यह इस माल टी समाल क्या है आप्रभावी कि लेकिन जब दुनों से कराया गया तो इसमें भी प्रभावी है क्योंकि सबसे यह है क्योंकि यह dominant गया और यह रिसेशू गया अब जब रिसेशू dominant मिलेंगे तो dominant रिसेशू की जो quality है वो छिप जाएगी नेरी बासमर रहे न आप ठीके अब जैसे बच्चा को बच्चा जर्म लेना है या तो लड़की जर्म होगी या तो लड़की का जर्म होगा या तो लड़के का जर्म होगा बासमर रहे न तो जो जर्म लेगा अगर लड़की के जर्म हुआ तो y क्या हो जाए अगर इससी हो प्रभावी हो तो कह रहा है इन बातों को समझने के लिए आवस्यक हो जाता है कि जीन का कार्ज समझा जाए अगर इस बात को समझना है यहां के रेट के नहीं आया ठीक है पूम गुलाभी के वह आ गया ठीक है तो क्या है प्रभाविता नामग संगल्बना का अस्पस्टी करण है कैसे स्पुष्ट किया जाए आपको बताएं पहले जीन को समझा जाए बहुत जो जीन में गुल होगा वही मातापिता में जाएगा बोलिए बहुत जो अब देसे मैंने कहा गोड़े और गदे साथ करास कराया गया था तो खचर का जन्म हुआ खचर का जन्म हुआ कैसे हुआ दोनों की जीन मिले ना डिपरेंट डिफरेंट जीन मिला बताएं तब तो जैसे माल लीजिए अब तो बायो टेकनोलोजी इतना ज्यादा बढ़ गई है ना इतना ज्यादा बढ़ गया है कि अगर आपका ज आप देखें कितनी कलाकारी की गई है अब ध्यान देना आप जानते ही है कि जीन में विशेस विशेस को को अव्यक्त करने की सुचना नहीं तरहती है सुचना अगर माता पिता के लचण अगले पीड़ी में जाएंगे तो जीन में सूचना की यह होती है क्वाल्टी होती है इंसे प्रतेग चीन के दूप्राणुप विद्मान रहते हैं पर्तेग चीन के दू-प्राणूप अगार पेर हे तो capital टी ढूंत यहां पर क्या है दोजीन की प्रारूप है ठीक है जितय ना लगए यह संसे aja 9 अएसा अभी हो सकता है अलील डिपरेंट भी हो सकते टैके जैसा की विसमें युगमक हेट रोजाइस अरे इही अरे इही ना कर Elle अबहर् Noam आपनूसक नहीं है कि अलील के जोड़्य हमेसा एक जैसे हैं सभी कव थाएं जरूरी नहीं है जरूरी नहीं है जरूरी यह नहीं है कि ए हो सकता है कर रहा है जोड़े हमेरे साथ जैसे हो जैसे कि विसम युगमनजी यह क्या है विसम युगमनजी और यह क्या है सब्सक्राइब है यह होमोजाइगस है डिप्रेंट डिप्रेंट आफ एलील्स सब्सक्राइब होता है उनमें से एक विनता का कारण उसमें कोई परिवर्तन हो सकता है परिवर्तन हिसलिए आप अगले ध्याय में पढ़ैंगे ऑलील में नहीं के सुचना को पुर्पांद्रित कर देता है मतलब जानते हैं जीन होता है वो माता-पिता की सूचनाओं को अगली पिछ नाओं को बच्चों में लेकि जाता है आज हम भी है आप भी है ठीक है सब आप लोग यहां बैटे हुए तो आप सब भी लोग है तो यह माता-पिता का देन है उनके जीन का लेन है कि आप वह सूचनाओं आप क्वाल्टी आप तक पहुची आपसे किसी और में जाएगा ऐसे पुर में जाएगा ऐसी पूरी दुनिया चल रही है है ठीक है इसामाशे कईसा पूर्दुनिया ES सोचा कि मांके रेक बच्चा मांके सारे घुड़ों पिता के ारे गुड़ों को Active डाए актив कर क्या लेता है हय जाता है ऐसा कैसे हुआ यह जीन के द्वारा हुआ DNA अगर मा यह पिता में कोई जेन्टी प्रॉब्लम है जेंटी बिमारियां हे हेमोफीलिया सिकल सिल एनेमिया एलकेप्टोनूरिया फिनलकीटोनूरिया ठीक है ठीक है अगर आईसी कोई विमारी है ठीक है अगर माता-पीता के अंदर तो बच्चों में भी त्रांसपर होगा क्योंकि वह जीन डिस्टर्प है उनका उस जीन के घट जाने से बढ़ जाने स माल लीजे मेरे पास DNA का धागा है मेरे पास DNA का धागा है अब DNA में DNA के धागे में आप जानते हो बहुत सारे जीन लगे हुई है बहुत सारे छोटे छोटे जीन लगे हुई है अब माल लीजे हर जीन का अपना अलग-अलग काम होता है अब जितने जीन होने चाहिए उतने जी लेकिन अगर एकाव जीर घट जाए या बढ़ जाए घटने से बढ़ने से क्या हो सकती है कि जो बच्चे का जर्म होगाना उसमें बदलाव आ जाएगा कि या कोई बीमारी हो जाएगा गट जाने से बढ़ जाने से फिक है इसी जह लिकेस्ता प्रभाविता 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 देखे आब सप्रभाविता को समझने के लिए सप्रभाविता को समझने के लिए सबसे बड़ा एक्जामपल लिए अब फीर ब्लेट ग्रूप यह human body का abo blood group लिया गया ठीक है co dominance को समझने के लिए abo blood group को लिया गया आप जानते हैं इंसान के अंदर जानते हैं कितने प्रकार के चार प्रकार के blood group होते हैं एक क्या होता है a होता है b होता है ab होता है और o होता है यह जानते क्या होता है donor क्या होता है ढोनर को क्या होता है एसेप्टर क्या होता है इसेप्टर ठीक है इससेप्टर इसब का बत लेगा डिशीप करेगा ऑब डोनेट करेगा देगा सब है यह जो आहीव वागति सिर्माना मैं हूँ तो वनिए ओम यह और faut यह प्रस्टिू है तब नहीं देसकता है Twin वह पाश्टिू है ता नहीं देसकता है कि अगर मेरे माल लीजोए अगर 310 तो मैं सब को रख्त देसकता हूं deed कोई दिकत नहीं मिलें डोनर है AB को, B को और A को और AB, जो AB है न, उस A सेप्टर है अर्था सब का रक्त ले सकता है ये AB सब का रक्त ले सकता है O का, B का, A का ठीक है? लेकिन दे नहीं सकता है अगर जैसे AB ब्लेड गूप वाला B को और दिया रक्त तो खटाक से ब्लेड क्लोट हो जाएगा और पेसेंट की मृत्ति हो जाएगी तुरंद इसलिए, इसलिए क्या करते है अगर आप होस्पिटल में जा रहे है पहले क्या करिए, उसको आप जांच करिए ठीक है? जांच करिए आपको बताएं, अगर मेरा ब्लेड ग्रूप A है और ठीक है, मेरे लड़के का ब्लेड ग्रूप क्या है? ए है, तो मैं उसको रक्त दे सकता हूँ और मैं उससे रक्त ले सकता हूँ माना कि मेरा रक्त A है और मेरे बच्चे क्या है? A positive है तो क्या बताओ, मैं उसको रक्त दे सकता हूँ और ना ले सकता A positive, यह एक प्रकार का आरेच फ्यक्टर आपके body में क्या होता है? आरेच फ्यक्टर जबकि कोई मा के गर में बच्चा होता है तो last pregnancy में आरेच फ्यक्टर की जांच होती है यह बहुत ज़रूरी होती है आरेच फ्यक्टर की जांच होती है माल लिजे, by the way, ज्यादा bleeding होने के वज़े से मा को blood देने क्या हो सकता पड़ जाए तो क्या करेंगे? आरेच फ्यक्टर की जांच पहले हो जाती है ठीक है? बहुत ज़रूरी है आरेच फ्यक्टर उसके बाद में अब मैंने कहा अब यहां अगर blood group O है तो आप O वाले को दे सकते हो लेकिन अगर मेरा blood group O है तो पास्टी वाले को नहीं दे सकते हो यह reason है ठीक है? अब यहां ध्यान देना चलिए बात करते हैं अब कह रहा है किस्ता प्रभाविता को dominance को समझने के लिए सबसे बड़ा example लिया गया ABO रक्त गुरूप ABO रक्त समूग आप जानते हैं और रक्त के ऐसा कौन सा जीन है जो रक्त को लेके जाता है तो वहाँ आई को दिखाया गया है आई को इसको जीन माना गया है इस जीन पर ABO रक्त गुरूप नहीं तो होते हैं पाए जाते हैं और यही रक्त के बड़ गुरूप को लेके जाते हैं अरे भीया मैंने कहा अगर मा का बड़ गुरूप ए है पिता जी का भी है तो क्रास कराओ AB हो सकता है या फ़ान में AB पहली बार बच्चा जन मिलेगा तो AB होगा अब जो बच्चे हैं या पटू में जब जाएंगे न इनकी साधी होगी तो जानते हो अब हम ऐसे क्रास करा सकते हैं यहाँ पर A, B, A, B A, A A, B, A, B A, B, B, B मतलब ब्लड गूप A, ब्लड गूप B, ठीक है, और ब्लड गूप, ब्लड गूप सरी, A, B, A और B, और B, ऐसा हो सकता है, बच्चा मलक बच्चा बच्चर मिलेगा, तो ब्लड गूप A वाला भी हो सकता है, A, B वाला भी हो सकता है, और B, वाला भी हो सकता है, बास समर रहे है मतलब की कहने का मेरा मतलब यह है कि बच्चा अगर माल लीजे माता का बड़गूप क्या है ए है और माल लीजे माता का बड़गूप ए है और पिता का ए है तो बच्चा ए वाला भी हो सकता है बी वाला भी हो सकता है ए भी वाला भी हो सकता है ओ वाला नहीं हो सकता है माना कि यहां पर जो मा है ब्रगुप ओ है तो बच्चा अब ए क्या है रिसेस्ट्यू जीन है यह क्या है डॉमिनेंट प्रभावी है तो ए जानने के चांस अधिक रहते हैं अब मैं आपको बता रहा हूँ यह देखिए यह जानने के चांस अधिक रहते हैं जिसे मैंने कहा कि A ठीक है यह A और O ठीक है आप दोनों के साथ एमेल फिमेल हैं क्रास कराया गया तो बताओ अगरी जिसन क्या आया ए आया क्या आया ए आया ठीक है A O आएगा उपरभावी न कि आएगा जरूर जास्य मैंने कहा A है और O है A है और O है पहले बात ऐ ए यह में क्या हो जाएगा ए हो छanyगा फिर A O मतलब कि हम कहेंगे एछ९ गया मिलब लेकर formas B double A क्योर्प वाला हुं वहलएल और बात मिला स्पर वाला हो जाएगा यहहां क्या हो जाएगा एल और ए और मैने कहा आई-बी, आई-ए और आई-बी मैने कहा, या माल लेजे, हमने कहा, हमने कहा, या आई-ए और आई-ए, आई-ए आप जबाओ अब ज़रा अंग, कह今天 है आई-ए-आई-ए, मा भी byτι बेड़ गरूप हां भूत्य पत्रा देख्क है ए न सुब मतलब की सुब देख्क करते हैं न को आधा खया अच़् यह बताओ कोई कहे अब लड़ी करना आधि करना है अभीने करेंगे करेंगे подтब लड़की की बोल दे लड़के वाला बोल लेकिन यहां पर जा़चिसी होती है कोई मंगला होना चाहिए ऐसा ममलब की ठीक है ה होता है मंगला है तो मंगला साधी सुमंगला सुमंगला साधी ममलब n इस प्रकास कुछ होते हैं सब्सक्राइब जब करा गया सुनिए अब यह जीन है आई आई क्या है यहीं ब्लड ग्रूप एक लेके जाएगा ठीक है अगर यह जीन न होता तो साइट ब्लड ग्रूप का लच्छान अगली संतान में न जाता इसके पास जीन के आपको सुचना देनी क्वालटी है तिके मैंने का बगल वात आई क्या है वह बैक बनाने वाला है उने वह लग कि मैं गया था बाश्चापूर कि एक लोग मुझे मिले पंडी जी थे उन्हें कहा कि सर मलव की एक अस्टाल के विशे में हम देखने के लिए गये थे तो वहाँ क्या हुआ मैं कुछ बात-बात में पंडी जी ने कहा कि भई देखिए यहां तो बात्षापर में बहुत लोग क्या कर रहे हैं बीना यमेस किये, मास्टर आफ सर्जन किये, बीना एम्बीवेस किये सर्जरी कर लेते हैं, चीर फार कर लेते हैं, ति देखर बीया, आपको बताएं, देखकर सर्जरी करना बात अलग है, इसलिए लोग मर जाते हैं, मृत्तिव हो जाती है, अस्पतालों में मर जाते हैं, जी कहें, इसलिए जब किसी के पास मास्टर आफ सर्जर्ण की एथार्टी होती है, तब हो जाके चीर फार बाड़ी को ओपिन कर सकता है, अमने का सर, इसलिए करना क्राइम, यह क्राइम है, अब पेसेंट, पेसेंट क्या होता है, बहुत मजबूर होता है, पेसेंट आलसो क्या होता है, बहु प्रभाविता को डॉमिनेंस यहां आभी तक हम चर्चा कर रहे थे कि उने संकरणों क्रासों संकरण का मतलब होता है क्रासों का मतलब होता है दो विपिरीत लच्छडों के साथ संकरण कराना लंबा और बौना दोनों के बीच में संकरण कराना तो संकर आया ठीक है लंबा आया वही क्या है संकरण है ठीक है दो जातियों के बीच में क्या कराना हां ब्रीडिंग कराना संकरण कराना वही क्या है संकरण है क्रास है क्रासिंग ओवर अलग होता है उन संकरण करासों की जहां यपहन Дो जन्कों में इदए कईक से मिलता या प्रभावी होता है ज्यान देना कह रहा है यपहन कर आया गहारा लंबा अब दो जनक कर आया गया कैसर दोनों आए नहीं लंबा लंबा काहीं लेखना आये मिलता है या प्रभावी से मिलता है एटमोसफेर में आपको दिखेगा ठीक है सह प्रभाविता ऐसी घटना है कैसी घटना है तीक है कैसी बता रहा हूं जिसमें यपवन पीड़ी दोनों जनकों से मिलती जुलती है यपवन पीड़ी के दोनों जनकों से मिलती जुलती है इसका एक अच्छा उदार्यन मानों में A.B.O. रुधिर वर्गों का निर्धान करने वाली विभिन प्रकार की लाल रुधिर कड़िका कोश्काएं हैं ठीक है अब देखिए और A.B.O. रुधिर वर्गों का निर्धान करने वाली विभिन प्रकार की लाल रुधिर कड़िकाएं हैं ये लाल रुधिर कड़िकाएं ह अगर एबी और उदिरवर को लेके जाना है अगली सतान में तो क्या है में जीन आई है जैसे कि में अट्स की विमारी सबसे पहले चिम्पांजी अंदर से आई कि चिम्पांजी के अंदर से आई ठीक है, कोई सिकारी सिकार करने गया था सायद वो जब अटेक कर रहा था चिंपांजी को उपर तो चिंपांजी ने रिवर्स अटेक कर दिया उसके उपर यह रज़ा महराजा होते थे जंगलों में जाके आखेट करते दूसरे की जान लेकर उनको बडा इंट्रेस्ट होता था जानवरों को जान लेते थे जंगली सुवरों को मारते थे उनको बड़ा इंट्रेस्ट था तो तो ऐसा होता था उसी से दवराने घटना हुई थी एड्स की विमारी चिमपांदी से आई जब एड्स का जानकारी हुई ना पचीस साल बाद तो उस समय करोणों से ज्यादा लोग मारे जा चुके थे जान लिजे करोणों से ज्यादा लोग मारे जा चुके थे ध्यान देना लिखें लिखें सप्रभाविता को समझने के लिए सप्रभाविता को समझने के लिए इसका एक अच्छा उदाहरन मानवों में ए भी और उदिर वर्गों का इसका एक अच्छा उदाहरन मानवों में ए भी और उदिर वर्गों का निर्धारन करने वाली विबिन प्रकार की निर्धारन करने वाली विबिन प्रकार की लाल रुदिर को सिकाएं हैं ए भी और उदिर वर्गों का निर्धारन करने वाली विपीन प्रकार की लाल अरुधिर को स्काएं हैं दिव्यां से आदो गुड मॉनिंग गुड मॉनिंग विपीन पंडिज्द जैसी राम जैसी राम क्या बात है ओनलाइन क्लास ले रहें कोई बात नहीं है बहुत अच्छी बात है एबी और उधिर वर्गों का निधान करने वाली विपीन प्रकार की लाल उधिर को स्काएं हैं कितना हो गया को स्काएं है एबी और उधिर वर्गों का नियंतन जीन आई करती है एबी और उधिर वर्गों का नियंतन जीन आई करती है क्यापिटल आई लिखेगा जीन आई बलब ए बी ओ बच्चों से माता पिता से बच्चों जा रहा है तो कौन लेख जा रहा है जीन आई ठीक है जीन आई करती है इस्टार पॉइंट में लिखेए लाल रुधिर कोशिकाओं की प्लाजमा जिल्ली में लाल रुधिर कोशिकाओं की प्लाजमा जिल्ली जो प्लास्मा मिम्ब्रेन होती है ठीक है आर्बीसी का प्लाजमा जिल्ली में सता से बाहर निकलते हुए सरकरा बहुलक होते हैं कि सरकरा बहुलक होते हैं पाली मर्द इसका नियंत्र भी जीन आई से होता है इसका नियंत्र भी जीन आई से होता है इसका नियंत्र भी जीन आई से होता है हो गया इस जीन आई के तीन अलील इस जीन आई के तीन अलेल आई ए कामा आई बी और आई होते हैं आई ए कामा आई बी और आई होते हैं यह आई क्या मतलब क्या होता है इसमाल ओ होता है और ए और बी होते हैं हो गया इस्टार पार्म लिखें अलील आई-ए और अलील आई-बी कुछ भिन अलील आई-ए अलील आई-बी कुछ भिन प्रकार की सरकरा का उत्पादन करते हैं अलील आई-ए और अलील आई-बी कुछ भिन प्रकार की सरकरा का उत्पादन करते हैं और अलील आई-ए किसी भी प्रकार की सरकरा का उत्पादन नहीं करती है जो आई-ए होता है आई-बी होता है यह दोनों अलील है ठीक है अलील है आई-ए एलील है आई-बी एलील है दोनों भिन्द प्रकार के एलील हैं और दोनों एलील क्या होते हैं भिन्द भिन्द प्रकार के सरकरा को निकालते हैं शुक्रोज को निकालते हैं ठीक है आप सुनिए हो गया अप सुनिए करा है मानो जीन कैसा होता है दुगडित होता है बास सही है टू एन का मलब होता है दो कोश्च का वाला ठीक है जब मेल और फिमेल मिलेंगे न तो इस्पम और और फटलाइस तो बताओ और इस्पम का और और मिलेंगे तो टू एन हो जाएगा ठीक है 2N डुगडित मतलत दो कोश्च का वाला इसलिए प्रतेक प्रतेक ब्यक्ती में इन तीन में से दो प्रकार के जीन अलील होते हैं कह रहा है मानो जीर क्या थो टूयन दो नुकिलेस वाला, दो केंद्रक वाला दिगुडित होता है इसलिए प्रतेग ब्यक्ति में इन तीनों में से दो प्रकार के जीन अलील होते हैं I, A और I, B तो I के उपर पूर्णूरूप से प्रभावी होते हैं I क्या है? बतलब ब्लडगूरूप क्या है? O ये ब्लडगूरूप O को लेके जाएगा ठीक है? और I, A, I, B अकसर खास करके जो ब्लडगूरूप माता-पिता से आने वाले चांसेस होते हैं ओ A और B होते हैं ठीक है? ओ क्या होता है? रिसेस्यू होता है क्या होता है? रिसेस्यू होता है ठीक है? ध्यान देना प्रभावी होते हैं अर्था जब I, A और I विदमान हो तो केवल A आभिव्यक्ति होता है मैंने आप कहा ना कि यह क्या होता है आई एक प्रभावी है डॉमिनेंट है और यह क्या रिसेस्जी होए दोनों के साथ क्या हुआ मालीजे यह माता है मालीजे यह पिता है और माहे अब बताओ जब अगला संतान का जन्म होगा तो जानते हैं यह क्वाल्टी जाएगी बट वह लुप्त हो जाएगा जाएगा बट प्रभावी नहीं होगा डॉमिनेंट नहीं होगा लेकिन आए जाकर अभिव्यक्त हो जाएगा अगली संतान में जन्म लेगा कंटाकसिं बास्नमरें न उसके बाद में और जब जब आइपी और आई वितमान हो तो केवल आई भी स्थ होता है मेरा क ठीक है अजिसे मैंने कहा बहिया कैप्टल्टी कैप्टल्टी समाल्टी समाल्टी बहिया मेरे कैप्टल्टी समाल्टी तो नो गया इसमाल वाला भी गया कैप्टल वाला भी होया लेकिन पर्यावन में प्रभावी कौन होगा कैप्टल वाला क्या बहुना यह फोन में आ सकता प्रभावी बना दिया इस प्रकार से माल लो अगर मैंने कहा पिता का क्या है पिता जी है यहां माता जी है ठीक है और आई आई है तो बताओ जो बच्चा प्रपैदा होगा तो बताओ आई ए और आई और आई होगा और बच्चे का पीता का आई है माता का आई है ठीक है तो बच्चा में जो जाएगा जीन जाएगा आई ए और आई जाएगा लेकि रख्षे का रख्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष दोनों उपस्थित हो तो दोनों अपने अपने प्रकार के सरकरां की अभी चिक वर जब आए ऑव दोनों उपस्थित हो तोई ये दोनों अपने अपने प्रकार की सरकरा की अभिव्यक्ति कर देते हैं यह घटना ही सप्रभाविता है इसी कारण लाल रुधिर को सिकाओं में ए और बी दोनों प्रकार की सरकरा होती है ए और बी दोनों प्रकार की सरकरा होती है इसी कारण लाल रुधिर कर उसक्याओं में ए और बी दोनों प्रकार की सरकरा होती है दोनों प्रकार की सरकरा होती है है कि इसी कारण यहां तो हो गया कि सरकरा होती है आगे लिखें के तीन भिन प्रकार के उसे लिखें तीन भिन प्रकार के अलील होने के कारण तीन भिण प्रकार के अलील होने के कारण इसके छ स्योजन संबौ हैं होने के कारण इसके छ स्योजन संबौ हैं और कि इस प्रकार एक य़ी ओर उधिर्वर्गों ग है ट्रीं शोबीन टाइप होगे इस प्रकार एंट्रीब उधिर वर्गों कि अद्शा भीविन टाइप होगे इतना हो गया लिख लीजी ठीक है आज के लिए इतना है कल इसकों बताएंगे आपको यह आप टेबल बना लीजेगा ठीक आप लोग टेबल बना लीजेगा ठीक है नमस्कार